आज समण संघ को दोबारा से जानकारी लाने के काम का जो हम काम कर रहे हैं सारे मिलके, दोबारा से लोगों को याद दिलाने का जो काम कर रहे हैं और बताने का काम कर रहे हैं कि हम समण हैं, ये भारत समणों का है, उसको आज शाम को दो साल पूरे हो जाएंगे। ये दो साल जो हमारी जूम की मीटिंग है उसके दो साल हैं, पर जो समण लोगों का जगाने का काम है वो काफ़ी दिनों से चल रहा है। उसको आप समझ सकते हैं कि वो 2000 के बाद से लगभग चल रहा है और अब स्थितियाँ, परिस्थितियाँ ऐसी बनी हैं कि लोगों को चाहे या ना चाहे उनको समण संघ के बारे में सुनना पड़ेगा, समण संघ के बारे में जानकारी लेनी पड़ेगी और समण संघ का क्या इतिहास है क्या नहीं है वो सब समझना पड़ेगा। इसके अलावा अब कोई रास्ता है नहीं। ये बात पूरी तरह से तय है कि अब समण संघ के अलावा या अपने संघ के अलावा हमारे पास में अपने विकास, अपनी सुरक्षा और अपने सुख के लिए कोई भी रास्ता बचा नहीं है। ये जो समण शब्द है, ये समण शब्द बड़े कमाल का शब्द है। आप इसको कह सकते हैं कि मैजिकल शब्द है, चमत्कारी शब्द। और जो लोग गॉड में यकीन करते हैं, ईश्वर में यकीन करते हैं, किसी ऐसी शक्ति में यकीन करते हैं जो हर चीज़ को बदल सकती है, तो ये समण शब्द वही है। हमारे लिए ये समण शब्द हर ताले की चाबी है। अगर हम पुराना इतिहास, इतिहास से पहले, यानी इतिहास से पहले भी एक इतिहास बताया जाता है जो काल्पनिक है या जिसके कहीं-कहीं थोड़े बहुत चिन्ह मिलते हैं, पूरी कहानियाँ नहीं मिलती, टूटी फटी कहानियाँ मिलती हैं, उसको इतिहास से पूर्व का इतिहास बोलते हैं, एंशियंट हिस्ट्री। तो उसके हिसाब से अगर देखें पूरी दुनिया में और ख़ास तौर से भारत के हिस्से में, तो बहुत सारी नागरिकताएं हैं, यानी नागरिकता। अब ये जो नागरिकता शब्द है ये आप रोज़ इस्तेमाल करते हो, पर इस तरह से नहीं जिस तरह से आज हम इसको इस्तेमाल करेंगे। हमें ये सिखाया जाता है कि पूरी दुनिया के अंदर बहुत सारी सभ्यता हैं और सभ्यता के नाम से हम इसको जानते हैं और सभ्यता को अंग्रेजी में बोलते हैं सिविलाइजेशन।
और अगर सभ्यता को हम पाली में बदलें तो उसका मतलब होता है नागरिकता। नागर माने जो होता है वो होता है सभ्य। अगर हम नागर किसी को कहेंगे तो कहेंगे सभ्य, और सभ्य का मतलब होता है, नागर का मतलब होता है सिटीजन, यानी जिसको हम आजकल नागरिक बोलते हैं। और अगर हम नागरिकता कर दें नागर का तो बन जाता है सभ्यता, सिटीजन, सिविलाइजेशन। और अगर हम नगर निगम कर दें तो निगम माने होता है कस्बा या सिटी, और नगर माने होता है नागरिक यानी नागर यानी सिटीजन, जो उसके बासिंदे हैं। तो सभ्यताएं हमें बहुत सारी पढ़ाई जाती हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता, हड़प्पा की सभ्यता, सभ्यता के नाम से इसको नागरिकता नहीं बोलते, पर हम इसको नागरिकता बोलेंगे तो जल्दी समझ में आएगा, क्योंकि सभ्यता शब्द शब्द इतने बदले गए हैं कि छोटी बात भी बहुत जटिल हो जाती है। तो हड़प्पा नागरिकता यानी हड़प्पा में रहने वाले नाग लोग, यानी नागवंशीय लोग जो हड़प्पा में रहने वाले थे, या हम कहें मोहनजोदड़ो की, या हम कहें यहाँ जो राखीगढ़ी चल रहा है उसमें जो मिल रही हैं बॉडियाँ, राखीगढ़ की सभ्यता, या हम कहें जो हथीन के अंदर बुद्ध विहार मिलते हैं उनकी सभ्यता, या हम कहें जो अग्रोहा में मिलते हैं बुद्ध विहार उसकी सभ्यता, जो हरियाणा में मिलते हैं उसकी नागरिकता, या हम कहें जो मध्य प्रदेश के अंदर भीम बेटका है जहां बहुत पुराने चित्र हैं उसकी नागरिकता। तो हमको जो सिविलाइजेशन या सभ्यता या नागरिकता पढ़ाई जाती हैं वो कुछ पढ़ाई जाती हैं, कुछ बताई जाती हैं। किताबें हमने लिखी नहीं, हमारे तो लिखने पढ़ने का सारा मामला ख़राब ही है। बड़ी मुश्किल से हम उन्हीं किताबों को पढ़ रहे हैं, और उन किताबों को पढ़ने की बाध्यता यह है कि अगर आप उन किताबों को पढ़ के वैसा ही नहीं लिखोगे एग्जाम में तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे, और आपको नंबर नहीं मिलेंगे तो आप अगले दर्जे में नहीं जाओगे, और अगली क्लास में नहीं जाओगे तो ऊंची डिग्री नहीं मिलेगी, और ऊंची डिग्री नहीं मिलेगी तो नौकरी नहीं मिलेगी। इसलिए बाध्यता हो जाती है कि जो कोर्स हमें बांध दिया, हमारे सर पे रख दिया, उसको हमें वैसा ही पढ़ना है। हम उसमें अपना दिमाग, अपनी अकल नहीं लगा सकते। अगर अपना दिमाग, अपनी अकल या अपनी रिसर्च उसमें लगाएंगे तो आपको आउट कर दिया जाएगा, भगा दिया जाएगा, क्योंकि सारा सिस्टम हैक है, सारा सिस्टम कब्जे में है, सारा सिस्टम खास तौर से एजुकेशन का और जो अक्षर ज्ञान है उसका तो सारा ही मामला ख़राब है।
तो नागरिकता की बात होती है तो कहते हैं वैदिक सभ्यता है। और वैदिक सभ्यता क्या होती है, और भी और भी जो सभ्यता है यानी ना, नागरिकता है, उनका जिक्र आता है। पर ये जितनी भी सभ्यता या जितनी भी नागरिकता, नागरिकता मतलब नागर लोग, लोग रहते हैं, सिटीजन रहते हैं, इसको नागरिकता इसलिए नहीं बोला जाता क्योंकि नागरिकता अगर बोलेंगे तो ये क्लियर हो जाएगा कि नाग लोग रहते हैं सारे, तो नाग लोगों का कब्जा हो जाएगा। पर नगर या नागरिक या नागरन या नाग या निगम, इसको नहीं बदल पाए, ये चलते हैं। इसका शहर तो बन गया, शहर बोलने लगे, कस्बे बोलने लगे जो उर्दू की भाषा है, पर नागरिकता नगर ये नहीं बदल पाए। इसे नाग लोगों का जो दावा है और जो कब्जा है वो ऐसा का ऐसा ही बरकरार है, अगर आप इसे सभ्यता की जगह नागरिकता बोलेंगे तो। अब यहाँ जो हम बात कर रहे हैं आज दो साल के बाद में, क्योंकि अब तक हम सारी बातें बताते चले आ रहे हैं कि समण क्या है, समण कैसे है, समण कल्चर क्या है, समण धम्म के बारे में हमने बात की, पर ये समण धम्म, समण कल्चर, समण एजुकेशन, समण कसक, समण सेनापति, समण राजा, समण गुरु, समण बुद्ध, समण फूले, समण साहू, ये जितने भी हम समणों के बारे में बात कर रहे हैं, आखिर इन सबको इकट्ठा करके क्या बोला जाता है? तो हम इसको समण कल्चर कह सकते हैं, समण संस्कृति कह सकते हैं, समण संस्कृति कह सकते हैं। पर समण कल्चर और समण संस्कृति और समण संस्कृति ये किस में आते हैं, ये किसका हिस्सा है? क्योंकि समण कल्चर के अंदर तो समणों का रहना, खाना पीना, बोलना, भाषा, चाल, उनकी उनकी मत, उनके विचार, उनकी आइडियोलॉजी, वो सब आते हैं। उनके गुरु, उनके विद्या, उनका पहनना, उड़ना, नाचना, गाना सब आता है। पर जो सभ्यता है वो समणों की कहाँ है? क्योंकि ये सारा कुछ जितना भी समण संस्कृति आती है वो भी समण सभ्यता का, समण नागरिकता का, समण सिटीजनशिप का, समण सिविलाइजेशन का हिस्सा है। तो समण शब्द वहाँ से गायब है, यानी समण सभ्यता के नाम से कोई सभ्यता नहीं है। जितनी भी सभ्यताएं हैं उन सभ्यताओं के अंदर हमारा नाम ही नहीं है। और अगर हम पूरी सिविलाइजेशन में हमारा नाम ही नहीं होगा तो हम सिविलाइज है ही नहीं। इसका मतलब हमने कोई शहर ही नहीं बसाया, हमने कोई शहर के अंदर कोई डेवलपमेंट किया ही नहीं। तो ये जो दुनिया भर में जो पूरे भारत के अंदर जो ये हजारों शहर बसे हुए हैं और सोलह महाजनपद रहे हैं, ये क्या हवा में आ गए? ये सोलह महाजनपद हैं, इनकी सिविलाइजेशन, इनकी नागरिकता या इनकी सभ्यता वो कहाँ है, उसको कौन बताएगा? और वो जो नाग जो नाग लोगों की सभ्यता है उसका जिक्र कहाँ है?
क्योंकि हम जितनी भी सभ्यताएं, जितनी भी सिविलाइजेशन, जितनी भी नागरिकता बता रहे हैं वो मरी हुई बता रहे हैं। यानी मरे हुए का जिक्र तो है, हड़प्पा के अंदर मर गए, मोहनजोदड़ो के अंदर मर गए, राखीगढ़ में मर गए, भीमबेटका में मर गए, और भी सिविलाइजेशन है बहुत सारी, सिंधु घाटी की सभ्यता है, और भी चलती रहती हैं, पर मरी हुई को खोद खोद के बता रहे हैं और जिंदी का जिक्र नहीं कर रहे। ये कौन लोग हैं जो मरे हुए मुर्दों को दूसरे नाम से बताए जा रहे हैं, बताए जा रहे हैं, बताए जा रहे हैं? और जिंदी सभ्यता को, और ये जो 120 करोड़ जिंदी सभ्यता है, जिनते नागरिकता है, ये क्या हवा में आ गए? इनका जिक्र कहाँ है? इनकी सिविलाइजेशन का जिक्र कहाँ है? इनके सिटी कहाँ है? इनके कस्बे कहाँ हैं? ये कहाँ है इतिहास के अंदर? इनकी, इनका कहीं जिक्र नहीं मिलता आपको, इनके नाम से नहीं मिलता। दस हजार में एक व्यक्ति ऐसा होगा जो बाहर से आया, तो दस हजार में एक व्यक्ति जो बाहर से आया उसकी सिविलाइजेशन अदल बदल के बताई जा रही है, उसकी सभ्यता बताई जा रही है, उसकी नागरिकता बताई जा रही है सारी किताबों में, पर दस हजार का जिक्र गायब है। कोई इस बात को सोचने को तैयार नहीं है कि पूरे भारत के अंदर अगर कोई सभ्यता, कोई नागरिकता, कोई अगर सिविलाइजेशन है तो वो समण सभ्यता है, वो समण सिविलाइजेशन है, वो समण नागरिकता है। और वमणों की तो कोई सभ्यता ही नहीं है, वमणों की तो कोई नागरिकता ही नहीं है, वमणों की कोई सिविलाइजेशन नहीं है। आप पूरी हिस्ट्री उठा लीजिए, कहीं भी पूरी हिस्ट्री में आपको वमण सभ्यता नहीं मिलेगी। एक शब्द, बेशक किताब उन्होंने लिखी हैं, बेशक किताबें बदली गई हैं, पर आपको ब्राह्मण सभ्यता या वमण सभ्यता के नाम से कोई सभ्यता नहीं मिलेगी। इसका मतलब उनका कोई शहर ही नहीं है और वो लोग कोई शहर बसाए नहीं है। अगर शहर बसाते तो उनकी सभ्यता, उनकी नागरिकता या उनकी सिविलाइजेशन होती कहीं ना कहीं, और चूंकि वो बसाए नहीं है इसलिए है नहीं, और हिस्ट्री में भी नहीं है, और हिस्ट्री से पहले भी नहीं है, और आज भी नहीं है। पुराने जितने भी शब्द मिलते हैं, शब्द मिलते हैं गांव में, गांव के, कस्बों के, शहर के, टीलों के, ये जितने भी नाम हैं जो समण नागरिकता के लोग रहने वाले हैं, उन निगम में रहने वाले लोग हैं, उनके नाम सारे के सारे वही हैं जो समणों के नाम चले आ रहे हैं, उनके नाम नहीं बदले। गांवों के नाम भी वही हैं। शहरों के नाम तो बदलते बदलते रहते हैं, क्योंकि शहरों के नाम बदलना आसान होता है, कोई भी गवर्नमेंट आए बदल देती है, कोई भी राजा आए बदल देता है, पर गांवों के नाम अगर बदल भी जाएं तो पुराने रहते हैं, क्योंकि गांव के लोग अपनी सभ्यता से, अपनी सिविलाइजेशन से, अपनी नागरिकता से बहुत प्यार करते हैं। और गांव की संख्या साढ़े छः लाख है आज के समय, उस समय भी लाखों में होगी, इतना बड़ा भारत है।
तो गाँवों के अंदर से समण सभ्यता, समण कल्चर, समण सिविलाइजेशन या समण नागरिकता इसको नहीं बदल पाए। उनके नाम भी वही हैं, उनके लोकगीत भी वही हैं, उनकी भाषा भी वही है, उनकी कल्चर भी वही है, उनका सब कुछ वही है। वो अलग बात है कि शब्द बदलते चले गए या उनके शब्द समझ में नहीं आए या उनकी भाषा समझ में नहीं आई, पर जो सिविलाइजेशन है या जो नागरिकता है वैसी की वैसी इंटैक्ट मिलेगी आपको, पर शहरों में गड़बड़ है, शहरों में बदल गई है। इसका मतलब ये हुआ कि जानबूझ के और कोई बात नहीं करते हम कि भाई और जो लोग हैं उन्होंने ये बदला, क्योंकि उनका तो ये धर्म है। जो अल्पसंख्यक होता है वो हर हालत में चाहता है कि पुरानी बातों को भूल जाए, पुराने झगड़ों को भूल जाए, नई शुरुआत करते हैं, पुराना जो कुछ हुआ भूल जाओ, अगर हमने आपके साथ में कुछ किया है तो भूल जाओ, नई शुरुआत करते हैं। अरे जाति से हुआ तो जाति भूल जाओ, वर्ग से हुआ तो वर्ग भूल जाओ, मार पिटाई हुई तो वो भूल जाओ, औरतों के साथ बलात्कार हुए तो उसे भूल जाओ, आओ नई शुरुआत करते हैं, पुराने से क्या लोगे। ये अल्पसंख्यक हमेशा जब भी दबाव में प्रश्न में आएगा ये कहेगा, और वो कहना भी चाहिए उसको, क्योंकि उसका धर्म है, उसको बचना है। उनसे शिकायत नहीं है, क्योंकि आदमी जो अल्पसंख्यक होगा वो हर चीज़ को अपने खाते में अपने हिसाब से मोड़ेगा, क्योंकि उसकी कोई सिविलाइजेशन है नहीं, उसकी कोई सभ्यता है नहीं, उसकी कोई नागरिकता है नहीं। इसलिए वो जो मूल नागरिकता है और जो मूल सभ्यता है उसी पे अपनी छाप लगाता है, उसी को अपने नाम लिखता है। साम दाम दंड भेद छल कपट, चाहे तो प्यार से, चाहे तो डरा के, चाहे तो लालच दे के, चाहे तो षड्यंत्र करके, चाहे तो किसी भी तरह से वो उस सभ्यता पे अपनी छाप लगाएगा। ये पूरी दुनिया में चलता है, इसका ना बुरा मानना है ना अच्छा मानना है। पर हमारे जो शिकायत है वो अपने श्रमण लोगों से है कि तुम पढ़ गए, लिख गए, सारा काम बाबा साहब से करवाओगे क्या? वो कुछ नहीं करोगे। इतनी सी बातें समझ में नहीं आती कि ये जो 120 लोग करोड़ लोग हैं, 125 करोड़ लोग हैं, अगर ये हैं तो इनकी सिविलाइजेशन भी तो है, इनकी नागरिकता भी तो है, इनकी सभ्यता भी तो है। और अगर वो है तो है कहाँ? अगर वो नागरिकता है, अगर वो सभ्यता है, अगर वो सिविलाइजेशन है, और वो इतनी बड़ी है, इतनी विशाल है, सोलह महाजनपद तो अंधों को भी दिखाई देते हैं, वो तो लिखित में है, वो तो ऐतिहासिक है। अगर हम इतिहास से पहले की बात ना करें तब भी तो सोलह महाजनपद दिखाई देते हैं, उसमें नहीं दिखाई देता कि हमारा शब्द क्या है, हमारा शब्द क्या है, हमारी सिविलाइजेशन का नाम क्या है, हमारी सभ्यता का नाम क्या है, हमारी जो नागरिकता उसका नाम क्या है। इसको ढूंढने में इतने दिन, सोलहवां वॉल्यूम बाबा साहब देख के चले गए, सब कुछ देख के चले गए, फिर क्या दिक्कत है? और दूसरों के शब्दों को रट रहे हो, दूसरे के शब्दों को तो दूसरे के शब्दों में कह देते, एक बार यही कह देते कि श्रमण सभ्यता हमारी है, श्रमण सिविलाइजेशन हमारी है। श्रमण कल्चर करते रहे और श्रमण कल्चर में भी उल्टा बता दिया कि श्रम करने वाले हैं और बेड़ा गर्क कर दिया, यानी बताया भी तो बेड़ा गर्क कर दिया, तो सारा काम कौन करेगा?
दो साल लगे हमको उस सारी चीज़ों को खोद के यहाँ तक पहुँचाने में, पूरे दो साल लगे हैं। आज इस कंसेप्ट का ये आखिरी कंसेप्ट है। सिविलाइजेशन से आगे, सभ्यता से आगे, नागरिकता से आगे कोई चीज़ नहीं है। आज अगर हम ये बात तय कर चुके हैं कि हमारी जो सभ्यता है, हमारी जो सिविलाइजेशन है, हमारा जो नागरिकता है, उसका नाम समण है, यानी हम समण सभ्यता के लोग हैं, हमारी सभ्यता समण है। जो मरे हुए, दबे हुए, कुचले हुए, वो नाम हमने दिए उनको। हड़प्पा का नाम हमने दिया हमको, मोहनजोदड़ो का नाम हमने दिया हमको, सिंधु घाटी का नाम हमने दिया उनको, पर किसी ने भी समण सभ्यता के मरे होने का नाम नहीं लिया। यानी समण सभ्यता जीवित है, समण सिविलाइजेशन जीवित है और बहुत बड़ी संख्या में है, 120-125 करोड़ लोग हैं। पर इसको कहो तो सही कि ये समण सभ्यता है, समण सिविलाइजेशन है, समण नागरिकता है, और फिर इसकी जो संस्कृति है, जो संस्कृति है, उसको निकालो कल्चर को बाहर कि समण कल्चर क्या है, समण संस्कृति क्या है, समण संस्कृति क्या है। तो पहले समण सभ्यता को मानो कि हम समण सभ्यता के लोग हैं और समण सभ्यता से हमारी समण कल्चर चलती है, और फिर समण कल्चर में हमारा समण धम्म आता है, समण संघ आता है, समण गुरु आते हैं, समण राजा आता है, समण कस्सक आता है, किसान आता है, समण हमारा वैद आता है जिसको बेदी बोला करते थे, जो वेदता है, समण हमारा भैषज्य गुरु आता है, भैषज्य आता है। समण में हमारा जो यांत्रिक है यानी कि अभियंता है, जो हमारा गाड़ी और बैल बनाया करता है वो आता है। सारे काम समणों के हैं। ये जितनी भी सभ्यता का विकास किया है, यानी नागरिकता का विकास किया है, सिविलाइजेशन का विकास किया है, हमने तो किया है, यहाँ कोई और तो आया नहीं, किसी के नाम कोई पेटेंट नहीं। और कोई भी आप साहित्य उठा लो, बेशक चाहे साहित्य बदला हुआ भी है उसे भी उठा लो, कोई ये नहीं कह सकता कि समण सभ्यता, समण नागरिकता या समण सिविलाइजेशन के जो लोग थे उन्होंने आग का विकास नहीं किया। आग सबसे पहले हमने जलाई, पहिया सबसे पहले हमने बनाया, बैलगाड़ी सबसे पहले हमने बनाई, जानवरों को साधना सबसे पहले हमने सीखा, हमने सिखाया, हम ही तो थे यहाँ कि खेती किसानी करना हमने सीखा, जूता बनाना सबसे पहले हमने सीखा, लेदर के सामान बनाने हमने सीखे, धनुष बनाना हमने सीखा, आंतें जो जानवर की आंत होती है उसको धनुष की तांत में लगाना हमने सीखा, जो तीर कमाने सीधे तीर कमान बनाने हमने सीखे, जो मकान और झोंपड़ी बनाने सबसे पहले हमने सीखे, धातु सबसे पहले हमने खोजी, धातु आने के बाद पत्थर काटे हमने, पत्थर काट के हमने ईंटें बनाई, हमने पत्थर की सड़कें बनाई, हमने इंडस्ट्री के और सामान बनाए, धागा सबसे पहले हमने बनाया, धागे का कपड़ा सबसे पहले हमने बनाया।
जो लिपियाँ थी पहले, वो जैसे आजकल इमोजिन चलते हैं, जिनको हम इमोजिन सारे सारे दिखाई देते हैं, जो चिन्ह होते हैं, ऐसे चिन्हों की लिपि सबसे पहले हमने बनाई। धम्म लिपि भी हमने बनाई, जिसको अशोक लिपि बोलते हैं, वो भी हमने बनाई। देवनागरी लिपि भी हमने बनाई, अक्षर भी हमने बनाए, लिखे भी हमने सबसे पहले पत्थरों पे, पढ़े भी हमने, पढ़ने के संसाधन हमने बनाए, नियम हमने बनाए, संघों के नियम हमने बनाए, राजा के नियम हमने बनाए। कौन सा काम ऐसा है जो समणों की सभ्यता में किसी और ने किया हो? कौन सी चीज़ ऐसी है जिसकी खोज, जिसकी ईजाद समणों के अलावा किसी और ने की हो? कौन सी चीज़ ऐसी है जो हमने ना की हो? राजा हम थे, गुरु हम थे, जो अत्यजन वाले थे, यानी कि इनर स्पेस वाले, जो अपनी बॉडी की जानकारी रखने वाले, वो हम थे। सारी सारी जितनी भी जानकारी हैं, व्यापारी हम थे। कोई भी चीज़ ऐसी नहीं जो समण सभ्यता का हिस्सा ना रही हो, समण कल्चर का हिस्सा ना रही हो, समण सिविलाइजेशन का हिस्सा ना रही हो और हमने ना की हो। कोई किसी ने की हो तो ला के दिखा दे, कोई किसी ने बनाया हो तो बता दे कि किसने तीर कमान धनुष बनाया, कब बनाया। ये स्पष्ट है, हमारे सिस्टम से पता चलता है कि हमारी जो सिविलाइजेशन है उसमें बाद के समय में जो काम हम करने वाले थे वही हमारा नाम पड़ गया, जिसको बाद में जाति करते हैं, बोलते हैं। और हमारी सिविलाइजेशन में जिसने काम नहीं किया वो उसके पास जाति नहीं है। यानी जिनके पास काम करने की डिग्री होती थी, काम करने का नाम होता था, वही उनकी जाति पड़ी, उत्पत्ति, जाति का मतलब उत्पत्ति पड़ी। और जिन्होंने काम ही नहीं किया, जो काम ही करना नहीं जानते थे, जिन्होंने बैठ के खाया, उनके पास ना जाति है ना काम है और आज तक नहीं है। किसी भी साहित्य में उठा लो आप, किसी में भी। इसलिए ये बात दो साल हमें लगे इस बात को समझाने में, बजाने में कि हमारी जो कल्चर है, जो संस्कृति है, जो संस्कृति है, और उससे भी ऊपर जो हमारी सिविलाइजेशन है, नागरिकता है, जिसको सभ्यता बोलते हैं, वो गजब की है। और इस पर कोई चाहे बहस कर ले, कोई चाहे तो इसको खोज ले। इसका नाम समण सभ्यता है। अगर इसका नाम समण सभ्यता है तो इसको समण सभ्यता ही कहना चाहिए, इसको समण सिविलाइजेशन कहना चाहिए, इसको समण नागरिकता कहना चाहिए, क्योंकि नाग का मतलब ही समण होता है और नागरिकता से बनता है। जो वहाँ रहने वाले लोग हैं वो समण ही लोग हैं। इसको कोई काट नहीं सकता और कोई दावा पेश नहीं कर सकता, क्योंकि हम ही हैं जिन्होंने सारे काम किए हैं। क्योंकि अगर सिटी कोई बनेगा, कस्बा कोई बनेगा, अगर कोई सिविलाइजेशन डेवलप होगी तो वो डेवलप होती है वहाँ के काम करने वाले लोगों से, मंगतों से नहीं होती, याचकों से नहीं होती, भिखमंगों से नहीं होती। भिखमंगे दूर रहते हैं। भिखमंगे जब आते हैं जब बाजार जम जाता है, जब गांव बस जाता है, तब आते हैं भिखमंगे। जहाँ गांव बस रहा हो वहाँ भिखमंगे नहीं आते, बसे बसाए में आते हैं, वो बसाने नहीं आते।
तो ये जो चैप्टर टोटल समण संघ का था ये कंप्लीट है आज। अब सिर्फ हमें काम करना है, क्योंकि समण सभ्यता से लेके और समणों का जो संविधान है, सम शब्द से बहुत सारे शब्द बने हुए हैं। सम से, साम से, सुम से, सोम से, समा से बहुत सारे शब्द हैं। ये सारे सारे समणों की सभ्यता के शब्द हैं और ये एक सैकड़ों की संख्या में हैं। सैकड़ों की संख्या में सम से बने हुए शब्द हैं, समण से बने हुए, उसी से संविधान बना हुआ है, संविधान। तो वहाँ से लेके और यहाँ तक सारी की सारी सिविलाइजेशन, सारी सारी नागरिकता आज भी हमारी है, संख्या भी हमारी ज़्यादा है। हमने किसी की सिविलाइजेशन, किसी की सभ्यता, किसी की नागरिकता उधार नहीं ली है। लोगों ने हमारी सिविलाइजेशन पे, हमारी सभ्यता पे, हमारी नागरिकता पे अपने ठप्पे लगाए हैं, अपने नाम बदलें। जैसे एक सरकार आती है तो शहरों के नाम बदल देती है, दूसरी आती है तो फिर कुछ और नाम बदल देती है, तीसरी आती है तो और बदल देती है। सिर्फ नाम बदले जा रहे हैं, पर सिविलाइजेशन के मालिक हम ही हैं, समणी लोग हैं। इस बात को जो लोग समझ गए हैं और जितने ज़्यादा समझ गए हैं वो ज़्यादा खोज करें, वो ज़्यादा तर्क वितर्क करें लोगों से, वो पूछें कि बताओ हम 120 करोड़ लोगों की सभ्यता गई कहाँ, समण सभ्यता का जिक्र क्यों नहीं है, समण सिविलाइजेशन का जिक्र क्यों नहीं है। ये जो हज़ारों शहर बने हुए हैं, हज़ारों नागरिक निगम बने हुए हैं और जो गांव बने हुए हैं लाखों, इनकी जो कल्चर है, इनकी जो सभ्यता है, इनकी जो सिविलाइजेशन है, वो कहाँ है? वो वहीं की वहीं है। इसलिए हमारे जीतने की गारंटी दस हज़ार परसेंट है, अगर हम सिर्फ एक चमत्कारिक शब्द पकड़ लें, अगर हम चमत्कारिक शब्द अपने नाम के आगे पीछे लिख लें, अगर हम हर बात में कहें हमारा जो धम्म है वो समण धम्म है। कल चूंकि बुद्ध की बात होगी और कल बुद्ध पूर्णिमा है, तो बुद्ध की बात में साफ साफ बुद्ध ने कहा है कि वो समण बुद्ध हैं, यानी कि महासमण हैं, और समण कल्चर को ही उन्होंने डेवलप किया और समण संगति के, समण सभ्यता की वाहक रहे हैं। और जितने भी हमारे संत या महापुरुष या जितने भी गुरु रहे हैं वो समण सभ्यता के गुरु रहे हैं। तो अंतर कैसे पहचानेंगे? समण सभ्यता में और दूसरी सभ्यता में चार पांच अंतर मोटे मोटे से हैं जो आप पहचान सकते हो। अगर किसी कल्चर के अंदर, किसी धर्म के अंदर, किसी गुरु के अंदर गॉड है और वो गॉड को मानता है, गॉड की उसमें मान्यता है, तो वो समण सभ्यता का हिस्सा नहीं है। अगर कोई चमत्कार को मानता है और ऐसी कहानियों को मानता है जो चमत्कार पर आधारित हैं, तो वो समण सभ्यता का हिस्सा नहीं है। अगर कोई ऐसी चीज़ें मानता है जिसमें मनुष्य आगे नहीं है और मनुष्य के अलावा सारी बात है, मनुष्य के सुख दुख नहीं है, मनुष्य के दुख दूर करने की बात नहीं है, तो वो समण सभ्यता का हिस्सा नहीं है, वो कोई और हिस्सा होगा। अगर कोई ये कहता है कि तस्वीर या मूर्ति या कोई प्रतीक चिन्ह वो सबसे ऊपर है और मनुष्य बेकार है, तो वो समण सभ्यता का चिन्ह नहीं है।
कोई अगर ये कहता है कि मुझे इस चीज़ के नाम पर कोई काल्पनिक चीज़ है या कोई चित्र है या कोई मूर्ति है, उसके नाम पर मुझे कुछ चाहिए या मुझे कुछ दे दीजिए, या इस मूर्ति को चाहिए या इस जो तस्वीर है उसको चाहिए या इसके नाम पे चाहिए, तो वो समण सभ्यता का हिस्सा नहीं है। ये कुछ मोटी मोटी पहचानें हैं जिससे हम समण संत के जो गुरु हैं, समण संत के जो संत हैं, समण धर्म के, उनको हम पहचान सकते हैं और जो समण धर्म के नहीं हैं उनको हम अलग करके रख सकते हैं। समण धर्म के जो संत हैं उनकी एक सबसे जो कमाल की पहचान है वो ये है कि वो सबको बराबर मानते हैं और वो खुद भी उसी वेशभूषा में, उसी रंग में और उसी तरह से रहते हैं जैसे बाकी साधारण समण रहते हैं। यानी संत में और जो संत के अनुयायी हैं उनके रहन सहन, खान पीन, उठने बैठने में कोई अंतर, कोई भेद नहीं होगा, वो बिल्कुल सेम रहते हैं। इसका सबसे सटीक उदाहरण आप दे देख सकते हो, जो समण परंपरा के, समण धर्म के जो गुरु हैं बुद्ध, उनका जानकारी में स्थान ऊपर हो सकता है, वो सबको पढ़ाते हों क्योंकि ज्ञान उनको प्राप्त हो गया, सबको ज्ञान बांटते हों, वो अलग बात है, वो उनका काम था, उनका कर्तव्य था, उन्होंने पूरा किया। पर रहन सहन सारे भिक्षुओं की तरह था, जैसा चीवर वो पहनते थे, बल्कि वो तो और भी घटिया चीवर पहनते थे, कूड़ों पे पड़े हुए कपड़ों का पाँच सौ कोलिक, यानी धूल में सने हुए कपड़ों का हाथ से बना हुआ चीवर पहनते थे बुद्ध। वो तो और भी डिग्रेड करके रहते थे अपने आप को, और भी नीचे करके रहते थे। भिक्षुओं के चीवर अच्छे होते थे, चेलों के, अनुयायियों के और उनके खुद के बेकार होते थे। खाना भी वही खाते थे जो सब खाते थे, जितना सबको मिलता था उतना ही बुद्ध को मिलता था। यानी कि बुद्ध के रहन में, सहन में, खान में, पीन में, कल्चर में कोई गुरुडम नहीं था। कोई जो आजकल जो होता है, ऊंची गद्दी, चमकदार कपड़े, सोने चांदी के जेवर, बढ़िया गाड़ी, बढ़िया घोड़ा, बढ़िया घड़ी, बढ़िया मोबाइल, बढ़िया जहाज, ऐसा नहीं था। जैसे सब लोग रहते हैं वैसे ही वो रहते थे। ये समण धर्म के जितने भी संत हैं उनकी पहचान है। जैसे कबीर साहब हैं, अपना काम कर रहे हैं, कपड़ा भी बुन रहे हैं और पढ़ा भी रहे हैं और अनुयायी सुन भी रहे हैं। जैसे रविदास जी हैं, अपना काम भी कर रहे हैं और लोगों को जानकारी भी दे रहे हैं। ये समण धर्म संत के जितने भी लोग हैं समण धर्म की परंपरा के, इनकी बड़ी खास बात है, इसलिए आप इनको पहचान लोगे। तो जहाँ भी समण धर्म की परंपरा के गुरु मिलें, उनकी बात सबकी एक है, उनका रहना पीना खाना अलग अलग हो सकता है, उनका तरीका अलग हो सकता है, पर वो हैं सारे सारे समण धर्म के संत। तो आपने ये मान के नहीं करना है कि वो समण धर्म के संत संत नहीं है, आपने ये मान के चलना है कि वो हमारे समण हैं और समण धर्म के संत हैं। उनकी कोई परंपरा अलग हो सकती है, पर उनके यहाँ आना जाना आरंभ करना चाहिए। उनको बताना चाहिए कि हम सब समण हैं, ये हमारे समण संत हैं और हम समण सभ्यता के लोग हैं। इससे हमारा जीतना बहुत आसान हो जाएगा और बढ़िया हो जाएगा। क्योंकि दो साल पूरे हुए हैं, तो दो साल में आज ये जो कंसेप्ट है इसका भी लगभग आज पूरी तरह से ये समाप्त हो गया, क्योंकि इसके बाद सिर्फ हम इस पर रिसर्च करेंगे।
समण सभ्यता के ऊपर। जो समण हमारी सिविलाइजेशन है और जो समण हमारा नागरिकता है, अब इसके ऊपर रिसर्च चलेगी पूरे जीवन भर हमारे लोगों से और बातचीत चलेगी। समण सभ्यता को हम डेवलप करेंगे। समण सभ्यता में सब चीज़ आती है, समण कल्चर भी आती है, समण धर्म भी आता है, समण गुरु भी आते हैं, समण रहन सहन भी आता है, समण शहर भी आते हैं, समण देश भी आता है, समण राजा भी आते हैं, समण वैज्ञानिक भी आते हैं, समण संत भी आते हैं, समण ऋषि भी आते हैं, समण व्यापारी भी आते हैं, सब आते हैं इसके अंदर। ये कंसेप्ट अपने आप जितना भी था त्रिपिटक में, ये लगभग पूरा हो चुका है और इस पर आगे काम करना है। दो साल के अंदर हमने बहुत सारे उतार चढ़ाव देखे। एक मेरी सलाह है आप लोगों को कि आप लोग अब शांति बना के रखें। बाहर से कोई आदमी आता है, नया आदमी आता है या किसी नए आदमी से आप बात करते हैं, ये एक्सपीरियंस हमने किया है। यहाँ जो लोग आएंगे वो आपकी तरह पके पकाए लोग नहीं होंगे। दो साल लगे आपको पकने में, पर आप पक गए हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सामने वाले पे आप चढ़ चढ़ बैठोगे या सामने वाले पे घुर्राओगे या सामने वाले को ये बताओगे कि अब हम सब जानते हैं। हम सब भी कुछ साल तक, कुछ समय तक पहले तक ऐसे थे। जल्दी जानकारी जान गए तो जान जानकारी आगे देनी है। अब हमें अपने संतों का वो काम करना है कि हमें शांति के साथ लोगों को जानकारी देनी है। धम्म का समण ग्रंथ देना है, और भी एक इंट्रोडक्टरी समण ग्रंथ आने वाला है छोटा सा, वो देना है, अखबार है वो देना है, वेबसाइट है वो देनी है, जो वीडियोज़ हैं वो भेजनी है, अपनी वीडियोज़ बनानी है, अपनी चीज़ें बनानी है। और कोई अगर यहाँ आता है तो उसको धैर्य के साथ सुने, वो देखें कि उसका लेवल क्या है, वो कितना जानता है, कितना समझ गया। वो कुछ भी बोले आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। उसके बोलने से समण सभ्यता कहीं हिलती नहीं है, उसके बोलने से समण संघ कहीं हिलता नहीं है। उसके बोलने से हमें ये पता चलेगा कि वो कितने अंधेरे में है और कितने उजाले में है। जब वो बोलेगा नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा, तो उसको धैर्य से सुने। जब तक आप धैर्य से सुनेंगे नहीं वो आपकी बात नहीं सुनेगा। टाइम लगेगा इसमें, किसी के यहाँ जाएंगे तो भी। ये काम बहुत धीरे धीरे से करने का है, पर समय कम है इसलिए तेज़ करने का है। और ये काम अब रुकने वाला नहीं है। बहुत फीडबैक लिए आज मैंने, बहुत फ़ोन किए, फीडबैक ये मिला कि समण संघ जिस रफ्तार से और जिस तरीके से काम कर रहा है, और वो भी बिना किसी मदद के, ना तो हम कोई बाहरी पैसा लेते हैं, ना ही हमें कोई मीडिया वाला सपोर्ट करता है, ना ही कोई हमारा जो चैनल है वो आके पूछता है कि क्या समण संघ है क्या नहीं है। जो नेता लोग हैं वो विरुद्ध आ गए सारे सारे, क्योंकि काम तो हमने स्टार्ट किया था नेताओं को जोड़ने का, संगठनों को जोड़ने का, पर हम उसमें फेल हो गए। हम इस बात को स्वीकार करते हैं कि हम नेताओं को और संगठनों को नहीं जोड़ पाए। हमने बहुत खुशामद की, अभी भी कर रहे हैं, फिर कार्यक्रम लगाया है चौदह तारीख का, आएंगे ठीक है बात करेंगे।
उनका अहम और वहम बहुत ज़्यादा है। वो हमको भी ज़बरदस्ती संगठन बनाने में लगे पड़े हैं। वो बार बार कहते हैं ये भी संगठन है, ये भी संगठन है। यहाँ किसी ना किसी का नाम बताते रहते हैं। कहते हैं उत्तर प्रदेश में जाओगे तो कहेंगे कि उत्तर प्रदेश के लोगों का संगठन है, दिल्ली में कहें तो दिल्ली के लोगों का संगठन है। मैं नाम नहीं नहीं दे रहा, पर वो नाम ले लेके बोलते हैं। महाराष्ट्र में जाओगे तो महाराष्ट्र के लोगों का है, गुजरात में जाओगे तो गुजरात के लोगों का है। जो उनके अंदर मन में चलता है वही वो बाहर है। उनको संघ समझ में नहीं आता, पर संघ समझ में नहीं आता है तो लड़ना नहीं है, क्योंकि समझाना तो उन्हीं को है। अब समण कहाँ से लाओगे? अब समण कोई अमेरिका से तो आएंगे नहीं, ये सारे ही समण हैं और इन्हीं समण से काम चलाना है। तो पेशेंस के साथ, प्यार के साथ में, बिना लड़े बिना झगड़े, क्योंकि एक बार आप लड़ोगे तो वो व्यक्ति चला जाता है, फिर उसको साधने में बहुत टाइम लगता है। इसका नुकसान हम बहुत उठा चुके हैं। दो साल में ये काम बहुत आगे बढ़ जाता अगर हम थोड़ा सा पहले इस बात को समझ जाते कि हमको शांति से काम करना है और अपने महापुरुष जो प्रचार प्रसार में गए थे उनसे सीख के काम करना है। पूरे त्रिपिटक में, पूरे बुद्ध के आंदोलन में सिंगल कहानी एक नहीं मिलती जब बुद्ध या बुद्ध के अनुयायियों ने किसी से चढ़ बढ़ के बात की हो या किसी को धमकाने के हिसाब से बात की हो या ये बात की हो कि मैं हम मैं बहुत जानता हूँ या हम बहुत जानते हैं, उसके हिसाब से बात की हो। कभी नहीं। उनका ना कोई अहमता वहमता, वो सुनते थे सामने वाले को, जज करते थे, देखते थे कि ये हमारे काम का है या नहीं है, उसके हिसाब से बात करते थे। वही टेक्निक हमें सीखनी है। या आएंगे या हम लोग जाएंगे, जुड़ता है तो ठीक है और नहीं जुड़ता है तो वेट करेंगे। और बहुत लोग हैं, 120 करोड़ लोग हैं, अगर एक व्यक्ति नहीं जुड़ता है तो दूसरा जुड़ेगा, दूसरा नहीं तो तीसरा जुड़ेगा। अगर दो साल तक लगातार हम जूम पर जुड़ रहे हैं तो इसलिए नहीं जुड़ रहे हैं कि हमारी शक्ल बहुत अच्छी है, इसलिए नहीं जुड़ रहे हैं कि हम बोलते बहुत अच्छा है, इसलिए नहीं जुड़ रहे हैं कि हम इन्फ्लुएंस वाले लोग हैं, हमें कोई इसमें अफसर हो सकता है या कुछ हो सकता है। हम सिर्फ इसलिए जुड़ रहे हैं क्योंकि हमारा जो कंसेप्ट है वो बहुत ज़बरदस्त है। और पूरे दो साल के अंदर हर संगठन के आदमी ने इस कंसेप्ट में जितने छेद किए, हम उनके शुक्रगुजार हैं, जितने भी उन्होंने किए हमने वो ठोक पीट के ठीक कर लिए। हम कमियां ढूंढते रहते हैं, अपनी कमियों को दुरुस्त करते रहते हैं और कमियां सीखते रहते हैं। ये लगातार प्रोसेस चलता रहेगा। हर व्यक्ति या कोई भी चीज़ परफेक्ट नहीं होती, लोग उसको परफेक्ट बनाते हैं। अगर कोई व्यक्ति हमें गाली दे तो हम गाली का कारण ढूंढना चाहिए, ना कि हम उस पर चढ़ बैठें कि तूने हमें गाली क्यों दी है। क्योंकि अगर गाली हमको दे रहा है तो हम गाली के लायक होंगे तभी तो दे रहा है। अगर हम गाली के लायक नहीं है तो वो गाली क्यों क्यों देगा। इसलिए अपने आप को देखना है और अपना काम निरंतर करते जाना है और काम करने की स्पीड बढ़ाते जाना है। जो चौदह तारीख का वहाँ लगेगा संगठनों का, उसमें कोशिश करेंगे ज़्यादा संगठन आए, और तेरह तारीख को हमारा हाउस लगेगा, उस हाउस में बड़े प्लान आएंगे। इसलिए जितने भी लोग हैं वो नागपुर जाने का रिजर्वेशन करा लें, क्योंकि सारे संघी वहाँ नागपुर में जाएंगे, वहाँ बड़ा प्लान होगा, बातचीत होगी वहाँ। तो संघ के सारे लोग होंगे उससे अच्छा होता है। उससे क्या होता है कि प्लान को एग्जीक्यूट करने में आसानी होगी और वहाँ सवाल जवाब होंगे, पूरे दिन हाउस लगेगा। अगर समय मिलेगा तो रात को भी चलेगा हाउस, क्योंकि पूरे दिन हाउस चलाएंगे और अगर कम पड़ गया तो अगले दिन रात को फिर चलाएंगे। हर एक व्यक्ति की बात सुनेंगे, सारी बातें सुनेंगे, क्या क्या संघ के लिए परेशानी आई, क्या क्या नहीं आई। दो साल की पूरी समीक्षा होगी वहाँ पर और वो समय आ गया। इसलिए नागपुर जाने की सब अपनी टिकट बुक करा लें और कट के सर एक, एक दो दिन में बता देंगे आपको, उसी के हिसाब से आप करें। मेरे इन शब्दों में अगर किसी को कोई परेशानी हुई हो तो मैं संघ से माफ़ी चाहता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। दो साल बेमिसाल जूम की मीटिंग पूरे होने की सबको मंगल कामनाएँ। कल हमारे समण महागुरु महासंत समण बुद्ध का जन्मदिन भी है और परिनिब्बत यानी कि मरण दिन भी है और उनका बोधि दिवस भी है, यानी कि जो उनको बोध हुआ था, ज्ञान हुआ था, एनलाइटमेंट डे, जागृति जागृति दिवस वो भी है, उसकी भी सबको मंगल कामनाएं। जो लोग कल दिल्ली में बुद्ध की अस्थियां देखने के लिए आना चाहते हैं वो बुद्ध की अस्थियां देखने के लिए आ जाएं। बुद्ध की अस्थियां यहाँ दिल्ली के अंदर जो नेशनल म्यूजियम है उसमें रखी हुई हैं, फ्री है वहाँ पे। वैसे बीस रुपये की टिकट है पर बुद्ध पूर्णिमा वाले दिन फ्री होता है। आठ बजे तक वहाँ पहुँच जाएँ, आठ बजे तक आ जाएँ। मेट्रो जाती है वहाँ पे उद्योग भवन पे, उद्योग उद्योग भवन से सी पी डब्ल्यू डी का दफ्तर है, उसके बाद में विदेश मंत्रालय है, उसके सामने ही नेशनल म्यूजियम है। पैदल का पाँच मिनट का रास्ता है, वहाँ सारे मिलेंगे। वहाँ बुद्ध की अट्ठारह बाईस शायद हड्डियाँ हैं वहाँ रखी हुई हैं, उनको देखें। उससे आपको ये पता चलेगा कि जो बुद्ध हैं वो ऐतिहासिक हैं, वो काल्पनिक नहीं है, क्योंकि जिस भी व्यक्ति की अस्थियाँ मिलती हैं, हड्डियाँ मिलती हैं, वो ऐतिहासिक होता है, काल्पनिक नहीं होता है। जो काल्पनिक चीज़ें होती हैं उनकी ना हड्डी मिलती है, ना खाल मिलती है, ना स्तूप मिलती है, ना भाषा मिलती है, उनका कुछ नहीं मिलता। इसलिए ऐतिहासिक पुरुष होने के नाते आप आएंगे, देखेंगे तो आपको ये अच्छा लगेगा कि भाई बुद्ध भी जिंदा थे और उनकी हड्डियाँ भी यहाँ हैं। तो उनकी रिलिक्स यानी उनकी अस्थियाँ, उनकी हड्डियाँ देखने के लिए जो लोग आना चाहें, अपना खाना वाना साथ लाएं। वैसे ज़रूरत नहीं है क्योंकि वहाँ घंटे दो डेढ़ घंटे का कार्यक्रम होता है। मोबाइल अंदर अलाउ होता है, मोबाइल से फ़ोटो खींच सकते हैं। कुछ लोग वीडियो अलाउ नहीं है पर कुछ लोग वीडियो भी बना लेते हैं। उस दिन बड़ा अच्छा माहौल रहता है। तो आइए आप। और संघ नमामि, संघ नमामि, संघ नमामि। जय भीम, नमो बुद्धाय।